नमस्कार दोस्तों एक बाव फिर से आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे ओफिशल यूटीब चैनल अवीजन इंस्टिट्यूट पे मैं हूँ आप लोगों के साथ और वशी सिंगी और आज का जो हमारा topic of discussion दोस्तों यहाँ पर रहने वाला है जैसे कि आप लोग screens पर भी देख पा रहे हैं आज हम बात करने वाले हैं top 10 current affairs based on 27th of September 2023 दोस्तों सबसे पहरे news यहाँ पर आ चुकी आपकी अमेंज साथ हमारी screens पर happy daughter's day तो basically दोस्तों daughter's day मनाया जाता है और यहाँ पर क्या significance है इस दे का क्या इसका history है क्या इसकी theme है क्या इसकी importance ही सारी बात ही हम कर लेते हैं तो daughter's day every year fourth saturday को यहाँ पर मनाया जाता है september month के तो मतलब September महिने का जो भी 4th Saturday आएगा वह हम daughter's day के उपलक्ष में मनाएंगे इस साल यह 24th of September 2023 को मनाया क्या है daughter's day को to celebrate किया जाता है to remind the beautiful importance of daughters in our lives and our opportunity to express our loves and appreciate them right so basically यहाँ पर जिनकी बेटियां है या फिर जो खुद बेटियां है किसी की उनको पता है दोस्तों कि दिवस कितना important होता है कितना जादा beautiful होता है राइट तो यहाँ पर इस दिवस को मनाया जाता है आपको धियान रटना है 4th Saturday को यह धियान रखेंगे आप और दूसरी बात दोस्तों यह कि हमारे सेशन में हम ना केवल करेंट अफेस की बात करते हैं बलकि आप जो जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स पर आपके अप्लोडेड वीडियोस की तो यहाँ पर MCQ आप कैसे एक्सपेक्ट का सकते हैं दॉटर्टर्स दे इस सेलिब्रेटेड एवरी और ऑन डैश ऑन दे सेप्टेंबर मन्थ तो करेक्ट हो जाएगा 4th Saturday of September राइट काफी इंपॉर्टेंट है आप इसे ध्यान रखनेंगे आग इन नए हवाई रूट्स यहां पर ऑप्रेश्नलराइज किये जाएंगे असा कहना है बेसिकली सिलिफ चिंदिया झी क्या ठीक है तो यहाँ पर इसी doll बशोचाना पर यहां पर टिन और नए रीटिफ मेया ऑसवेर्टोब कार अक्टॉबर से तो बेसिकली यहां पर विच् तो आपको बस यह धियान रखना है दोस्तो के अरुनाचल प्रदेश के तेजु एरपोर्ट से जोगी लोहित डिस्ट्रिक में आपर पड़ता है वो सहां से तीन और नए रूट्स हवाई जहास के चालू की जाएंगे और उडान स्कीम के अंदर और उडान की फुल्फा में ओड़े देश का आम नागरिक ठीक है तो यह थो आप इंपोर्टेंट है ध्यानत लेंगे है ना तो अबंग फॉल्विंग हू रिसेंट्ली अनाउंस ता इमीवेंट लॉंच ओफ त्री एडिशनल एरूट्स इन अरुनाचल प्रदेश तो करेक्ट हुलेगा हमारे देख लेते हैं एक बार तो 19th edition of youth abhyas is set to commence in Alaska USA where Indian army and US army will going to collaborate their efforts and they will going to aim this with the strengthening military cooperation and readiness तो basically दोस्तों दो देशों की आर्मे एक साथ मिलती है ठीक है exercise को perform करती है ताकि जितनी भी यहां पर कुछ essential activities है potential है कुछ सीखना है उनसे कुछ इनको कुछ सिखाना है यह हम यहां पर exchange कर सके हमेशा आप देखते होंगे कि हमारा देश भारत Indian army है बहुत सारे देशों के साथ bilateral cooperation करती रहती है ताकि उनसे कुछ हम अच्छा सीख सेके उन चाइट्स विल एंगेज इन दा सीरीज ऑफ टेक्टिकल ड्रिल्स गियर तो अब बहुत पहले आप लोगों के चीज बताई कि हम उनसे कुछ सीखते हैं हम उन्हें कुछ सिखाते हैं और यहीं यहां पर इस पूरी bilateral exercise का में मोटेव रहता है तो यह दभी आज दोस्तों यूएस के आर्मी और इंडियन आर्मी के बीच में हो रहा है कौन सा एडिशन है जो कि अलास का यूएस से में हो रहा है 19th edition है very very important आगे बात करते हैं न्यूज नंबर 4 के ओपर जो कि एक डिमाइस से related news है दोस्तों हमारे पास former Italian President Napoletino dies age 98 तो यहां पर दोस्तों इटली के पूर्वी राष्ट्रपती जियो और जियो इनका यहां पर दिहांत हो गया और यह लॉंगे सर्विंग प्रेजिदेंट लिए ठीक है यहां पर यह आपको ध्यान रखना है बस इतना ही अगर आप भियान रख लेते हो तो बहुत है बहुत जादा डेट में आपको इस question नह बाइगा ठीक है तो जो जो डो ना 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 पॉलिटान हूँ हूँ है रिसेंटली बीन पास्ट अवे बिलॉंग्स टू और वस फॉर्मर प्रेजिदेंट और विच कंट्री जैसे कि मैंने आपर एक पारमीटर आपको बना कर दिखाया यहां पर इस तरीके से आप question को क्या क आपको पता है कि आइफोन जो सेग्मेंट है हमारे इंडिया में यंग स्ट्रेस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है और एपल को भी बात पता है कि इंडिया का जो यूथ मार्केट है या फिर जो एक स्टैंडरडाइज मार्केट है जहां पर large scale of people रहते है rich class of section है जो वो इनका target sector है basically अगर मैं आपको economic system में बात करूँ तो target sector है आपल का हमारे इंडिया का थिक है तो इंडिया में जो manufacturing operations आपल बोलता है कि पांच साल में वह approximately 40 billion dollars तो उसको पचा देंगे जो कि करीबन 3.3 lakh crore रुपए आपको देखने को मिलेगा है आपर तो यह बहुत ही basically successful crossing यहां पर रहेगी जो कि आपल ने हापर milestone mark किया है कि आने व भी दोस्तों इंडिया इनके लिए एक successful market यहां पर नजर आ रहा है for the future तो यह आपको देखने और इस पर directly question पूछा जा सकता है in which country apple plans to boost production 5-4 to 40 billion dollar over next 4-5 years that is our country इंडिया आगे बात करते हैं news number 6 के अपर दोस्तों basically यहां पर इंडिया के जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंग शेखावर जी ने announcement की है कि यहां पर 75% इंडिया के जो villages है उनमें ODF status यहां पर attain कर चुके है ODF status क्या है पहले यह जानो आप ODF plus status मतलब होता है open defecation free status but also successfully implemented either soil or solid or liquid waste management systems तो basically यहां पर दोस्तों ऐसे villages जहां पर जो waste management है वो पूरी तरीके से control में हो चाहे liquid हो चाहे solid हो ठीक है तो ऐसे 75% इंडियान villages जो है वो पूरी तरीके से ODF plus यहां पर अपना जो जो plan है वो पूरी तरीके से achieve कर चुके है जो कि पूरी तरीके से यहां पर defecation के अंडर यहां पर आते हैं ठीक है लेकिन अभी भी 25% ऐसे इंडियान विलेजिस बचे हैं जो कि अभी भी इस plan के अंदर status के अंदर नहीं आते हैं ठीक है तो यह आपको ध्यान रखना है और आपको यह चीज़ में बता दू कि सवच भारत mission ग्रामीन के फेस के अंडर दोस्तों यहां पर अधर जिक वर्यवरी इंपोर्टेंट यू तो और दूसरी बात कि कॉन से मिनिस्ट्री के अंदर है तो यहां पर वैरी वैरी इंपोर्टेंट इन में से 100% ओडियू प्लस विलेज के अंदर अभी नहीं आया है तो यह ध्यान रखना है आपको राजस्तान बाकी का नाटिक कह रहे लाओ लद्दाग या फिर यूनियन ट्रेड़िटरी जैसे लद्दाग तो यह पूरी तरीक से 100% ODF प्लस बन चुके हैं आगे बात करते हैं न्यूज नंबर 7 के उपर सबसे बड़ी बात कि यहां पर दोस्तो क्या रही है इसकी थीम आ रही है जो कि आपको ध्यान रखी है फार्मसी स्प्रेंटनिंग हेल्थ सिस्टम तो यहां पर यह आप क्या करेंगे ध्यान रखेंगे कि वर्ल्ड फार्मसिस दे का जो थीम है वह आपको इधर याग करना ही पड़ेगा ठीक है और यह ध्यान रखी गया कि दिवस कम मनाया जाता है य सबसे बड़ा स्टेडियम क्या है उसकी मैंने चार्ट यहां पर बना जी तो सबसे पहले आता है मारे भारत का नरेंद्र मोधी स्टेडियम जो के एंडरवाद गुजरात में है एक लाग 32 जार की के साथ क्रिकेट स्टेडियम यहां पर बनाया गया है फिर दूसरे नंबर पर आता है नौर्थ कोरिय का प्योंग गैंग का रूंग राडव राइट तो यह फुटबॉल के लिए यहां पर मास गेम्स कहले जाता है फिर यूएस का अरबोर आता है फिर यू कॉलंबस ओहायो यह भी आपको अमेरिका का ही देखने का मिलेगा फुटबॉल का ही ठीक है तो टोटल जब से सबसे साथा का सबसे बड़ा स्टेडियम तो क्रिकेट का है जो नरेंद्र मोधी स्टेडियम ही है एंदाबाद गुजरात का ठीक है अब बहुत चारे वल्लकप जो होने वाला है वो भी आपको पहला मात शायद मोधी जी स्टेडियम में ही मिलेगा आगे बात करतें न्यूस जंबर नाइन के उपर दोस्तों संजीव मंत्री जी को M.D.C.O. बनाए गया है आइसी एसी एसी लॉंबार्ट का इन्होंने दोस्तों रीप्लेस किया है रीप्लेस किया है भारगवदास गुपता जी को तो करेक्ट यहां पर आप्रोग से डिरेक्ट क्वेशन पूर सकता है तो करेक्ट हो जाएगा संजीव मंत्री आगे बात करेंगे लास्ट हमारी न्यूस रहेगी आज किस सेशन की अंतोदया दिवस तो दोस्तों यहां पर अन्तोदया देवसर क्वेशा जाथा स gefallenधन के दियन दीन भार्ट येजे क्यों कि 25 स्प्टमबर को हर साल मनाइ जाती है ए-थिक है तो आंटोदया दिवसर हीया धिडिन लीडर अन्यल पंधि दीन लागव भाशयो औरसाट को यह जों की क змantop सो अन्तो चाट में संट म तो दोस्तों यह था हमारा पूरा टॉप 10 करेंट अफेस का सेशन आशा करते के सेशन यहां पर आप लोगको शॉट इंट्रेस्टिंग इंफर्मेटिव और हिल्फुल लगा होगा डेली हमारे ओम सेक्शन पर जाकर आप करेंट अफेस की वीडियो को फॉलू कर सकते हैं शॉट्स जो एक मिनट में आपके नॉलिज को अप्लिफ करेंगे लाइफ पंटेंट आपको मिलेगा प्लेलिस्ट को जाकर मंचा एक सब्जेक्ट की आप लोग वीडियोस देख सकते हैं कम्यूनिटी बेस पर जाकर एंसीक्यू सॉल्फ कर सकते हैं और ना केवल सब्सक्राइब करना ना भूले बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें और साथ ही साथ दोस्तों आप लोग विजट कर सकते हैं हमारी ओफिशल वेबसाइट यहां पर आपको लाइफ क्लासे स्ट सीरीज प्राइम मेंबर्शिप सब के बारे में डीटियल मिलेगी कोई भी दि दोस्तों जुड़े रहिए बने रहिए और देखते रहिए आगेने वाले और फूफुफुल सेशन को तब तक के लिए थांक्यू सो मच और वाराइन स्टेव